Hello friends, welcome to up to date facts और आप देख रहे हैं UP2DATE Facts का full day news episode. दोस्तों, कल मेरी कमर में थोड़ी सी चोट लग गई थी, इसलिए कल वीडियो अपलोड नहीं हो पाई। From now onwards I will try to be regular on YouTube. तो शुरू करते हैं आज की खबरें। कर्नाटका ने कोविड रेस्ट्रिक्शंस में थोड़ी सी ढील देने का फैसला किया है। कर्नाटका ने फैसला किया है कि जुलाई 26 से राज्य में कॉलेजेस वगैरह को शुरू किया जाएगा और थिएटर्स, सिनेमा हॉल्स वगैरह को 50% कैपेसिटी के साथ ओपन करने की इजाज़त दी जाएगी। हरियाणा पुलिस ने आज कांस्टेबल परमजीत को गिरफ्तार किया है। परमजीत पर पाकिस्तान के लिए जासूसी करने का आरोप है। परमजीत 2018 से हिंदुस्तानी आर्मी के कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन पाकिस्तान को लीक कर रहा था। कर्नाटका के उप मुख्यमंत्री डॉक्टर अश्वत्थ नारायण ने कहा है कि कर्नाटक में डिप्लोमा और डिग्री के ऑड सेम्स के एग्जाम अगस्त 2 से अगस्त 21 के बीच कंडक्ट किए जाएंगे और इवन सेम्स के एग्जाम नवंबर 17 से दिसंबर 12 के बीच कंडक्ट किए जाएंगे। मुंबई में आज भारी बारिश के कारण तकरीबन 26 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई। मुंबई के माहौल में लैंडस्लाइड से 17 लोगों की मौत हो गई और विक्रोली में बिल्डिंग गिरने से तकरीबन 6 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई। केंद्र सरकार ने सरकारी कर्मचारियों के डीए को बढ़ाने के बाद अब हाउस रेंट अलाउंस को बढ़ाने का फैसला किया है। भारत में आज टोटल वैक्सीनेशन डोजेस की तादाद 40 करोड़ से ऊपर चली गई और यूपी भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने 4 करोड़ वैक्सीनेशन डोजेस अपनी जनता को दिए हैं। सदन के मानसून सत्र की शुरुआत से पहले प्रधानमंत्री मोदी ने आज सभी राजनीतिक दलों के लीडर्स के साथ मुलाकात की और सदन में सही तरीके से चर्चा करने पर जोर दिया। मुंबई में भारी बारिश के कारण डेंगू फैल गया है और डॉक्टर्स ने कहा है कि डेंगू के पेशेंट कोविड 19 के लक्षणों के साथ अस्पताल आ रहे हैं। इन लक्षणों में सर्दी, खांसी और लो ऑक्सीजन लेवल शामिल हैं। डॉक्टर्स ने कहा है कि ये एक चिंता का विषय है क्योंकि डेंगू के मरीजों के सिम्टम्स वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स में कमी होती है और कोविड 19 के सिम्टम्स डेंगू के मरीजों में देखने को नहीं मिलते। इंडियन मेटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी ने कहा है कि जुलाई 18 से जुलाई 21 के बीच पूरे उत्तरी भारत में भारी बारिश देखने को मिल सकती है। Goa board of secondary and higher secondary education ने 12वीं कक्षा के बच्चों के रिजल्ट्स ऑनलाइन डिक्लेयर कर दिए हैं। साउथ सेंट्रल रेलवे ने कहा है कि वो अनरिजर्व ट्रेन सर्विसेज सोमवार 19 जुलाई से शुरू करेगा। तमिलनाडु के 300 मछुआरों ने आरोप लगाया है कि श्रीलंकन नेवी ने उनके मछली पकड़ने के जालों को काट लिया है और उनको धमकियां दी हैं। श्रीलंकन नेवी की इस धमकियों की वजह से तकरीबन 50 से ज़्यादा मछुआरों की बोट्स वापस लौट आई हैं। बृहन मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन बीएमसी ने कहा है कि मुंबई के सभी निवासी पीने के पानी को उबाल कर पिएं क्योंकि मुंबई का सबसे बड़ा वाटर प्यूरिफिकेशन कॉम्प्लेक्स भारी बारिश के कारण बंद है।
ओडिशा ने फैसला किया है कि दसवीं और बारहवीं कक्षा के छात्रों के लिए स्कूल्स जुलाई 26 से ओपन किए जाएंगे। दिल्ली और उत्तर प्रदेश ने फैसला किया है कि वो अपने अपने राज्यों में इस साल होने वाली कंवर यात्रा को कैंसिल कर देंगे। तमिलनाडु ने बारहवीं कक्षा के स्टूडेंट्स के रिजल्ट कल अनाउंस करने का फैसला किया है। यूनाइटेड किंगडम अपने देश में कोविड रेस्ट्रिक्शंस को मुकम्मल तौर पर हटाने की सोच रहा है। ऐसे में दुनिया के तकरीबन 1200 वैज्ञानिकों ने कहा है कि ये दुनिया के लिए बहुत बड़ा खतरा है। आज दुनिया भर में नेल्सन मंडेला इंटरनेशनल डे मनाया जा रहा है। नेल्सन मंडेला एक दक्षिण अफ्रीकी नेता थे जिन्होंने अपार्थाइड के खिलाफ आंदोलन किया था। आज उनकी 103वीं जयंती है। कीनिया में आज एक पेट्रोल टैंकर के ब्लास्ट होने से तेरह लोगों की मौत हो गई। पेट्रोल टैंकर सड़क पर उलट गया था और लोग पेट्रोल कलेक्ट करने के लिए उसके नज़दीक चले गए। इसी दौरान टैंकर ब्लास्ट हो गया और तेरह लोगों की मौत हो गई। यूरोप में भारी बारिश के कारण आए तूफान में मरने वालों की तादाद 180 के पार चली गई है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के ग्रैंड कैनियन नेशनल पार्क में आए तूफान की वजह से एक की मौत हो गई और कई घायल हो गए। यूनाइटेड किंगडम ने फैसला किया है कि यूके कोविड 19 के लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स को स्टडी करने के लिए 15 नए रिसर्च प्रोग्राम शुरू करेगा। इन रिसर्च प्रोग्राम्स की कीमत तकरीबन 27.5 मिलियन डॉलर्स बताई जा रही है। पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में आज भारी बारिश के कारण सात लोगों की मौत हो गई और कई अब तक लापता हैं। टोक्यो ओलंपिक विलेज में आज तीन एथलीट्स कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इसी के साथ साउथ अफ्रीका फुटबॉल टीम के दो फुटबॉल प्लेयर्स और एक कोच भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। पाकिस्तान में रह रहे अफगानिस्तान के एम्बेसडर नजीबुल्लाह अली खिल की बेटी को आज पाकिस्तान के इस्लामाबाद में किडनैप कर लिया गया और कई घंटों के बाद उसको छोड़ दिया गया। आज की स्पोर्ट्स न्यूज़। बांग्लादेश और जिम्बाब्वे के दरमियान चल रही ओडीआई सीरीज के सेकेंड ओडीआई में बांग्लादेश ने जिम्बाब्वे को तीन विकेट से हरा दिया। पहले बैटिंग करते हुए जिम्बाब्वे ने 50 ओवरों में 9 विकेट के नुकसान पर 240 रन बनाए। इसके जवाब में बांग्लादेश ने उनचास पॉइंट एक ओवर्स में सात विकेट के नुकसान पर 242 रन बनाए। भारत और श्रीलंका के बीच खेली जा रही ओडीआई सीरीज के पहले ओडीआई में भारत ने श्रीलंका को सात विकेट से हरा दिया। पहले बैटिंग करते हुए श्रीलंका ने 50 ओवरों में 9 विकेट के नुकसान पर दो सौ बासठ रन बनाए। इसके जवाब में भारत ने 36.4 ओवरों में तीन विकेट के नुकसान पर दो सौ तिरसठ रन बनाए। पाकिस्तान और इंग्लैंड के बीच खेली जा रही टी ट्वेंटी सीरीज के सेकेंड टी ट्वेंटी में इंग्लैंड ने पाकिस्तान को 45 रन से हरा दिया। पहले बैटिंग करते हुए इंग्लैंड ने 19.5 ओवरों में 200 रन बनाए। उसके जवाब में पाकिस्तान की टीम 20 ओवरों में 9 विकेट के नुकसान पर सिर्फ 155 रन बना सकी।
आज की कोरोना अपडेट्स। भारत में पिछले 24 घंटों में इकतालीस हज़ार एक सौ सत्तावन कोरोना के मामले सामने आए और टोटल मामलों की तादाद तीन करोड़ ग्यारह लाख छह हज़ार पैंसठ हो गई। भारत में पिछले 24 घंटों में बयालीस हज़ार चार लोग कोरोना से रिकवर कर गए और टोटल रिकवर होने वालों की तादाद तीन करोड़ दो लाख उनहत्तर हज़ार सात सौ छियानवे हो गई। भारत में पिछले 24 घंटों में 518 लोगों की कोरोना की वजह से मौत हो गई और टोटल मौतों की तादाद चार लाख तेरह हज़ार छः सौ नौ हो गई। भारत में पिछले 24 घंटों में इक्यावन लाख एक हज़ार पाँच सौ सड़सठ लोगों को वैक्सीनेट किया गया और टोटल वैक्सीनेशन डोजेज की तादाद चालीस करोड़ उनचास लाख इकतीस हज़ार सात सौ पंद्रह हो गई। भारत में करंट एक्टिव केसेस की तादाद चार लाख बाईस हज़ार छः सौ साठ है। दोस्तों, ये थी आज की full day news. अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।